हेलो दोस्तों, sd electronics में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है ये बहुत ही अच्छा टॉपिक है। कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जो एक सिंगल चौवालीस चालीस आईसी का amplifier बनाया था, वो भी बैटरी से चलने वाला। आज ही उसी की टॉपिक के ऊपर मैं और एक वीडियो बना रहा हूँ जो transformer से वो चलता होगा। यानी कि मैंने आपको बताया था बैटरी से भी चला जा सकता है या transformer से भी चलाया जा सकता है, आप सभी जानते होंगे। फिर भी मैंने एक वीडियो बनाया, जिन लोगों भाई को नहीं पता होगा वो उसको ये नॉलेज मिल जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये जो मशीन होगा यानी कि amplifier होगा सिंगल चौवालीस चालीस आईसी से बना होगा, उसको हमको वोल्टेज की ज़रूरत पड़ती है बारह वोल्ट, पूरा बारह वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, जो मैंने डीसी में दिया था यानी कि बैटरी से जो चलाया था उसके ऊपर मैं आपको बताया था। लेकिन आज हम यहाँ पर कोई बारह वोल्ट transformer का नहीं यूज़ करेंगे, यहाँ पर सिर्फ एक सिर्फ नाइन वोल्ट का transformer यूज़ करेंगे। देखिए मैंने ले लिया है यहाँ पर नाइन ज़ीरो नाइन वोल्ट का, ये पाँच सौ मिली एम्पेयर का। पिछले वीडियो में बनाया था इस छोटे से amplifier इस छोटे से kabinet में, ये वीडियो भी उसके ऊपर ही है। ये amplifier भी मैं इस छोटे से kabinet में बनाऊंगा, हल्का फुल्का होगा ये, आप कहीं भी ले ले जा सकते हैं, इसलिए मैं इसमें बनाना दिखाऊंगा यहाँ पर कैसे कहाँ कनेक्शन क्या करना होगा। बेसिकली इसका सब कनेक्शन एक ही होता है, फिर भी मैं आपको दिखाऊंगा। जिन लोगों को transformer के बारे में नॉलेज नहीं, यानी कि transformer से कैसे इसको कनेक्ट करना होता है, सब तो आप amplifier बना लेते हैं, यानी कि amplifier की इंस्ट्रूमेंट्स आप खरीद लेते हैं, लेकिन कहाँ से क्या कनेक्शन होता है ये आपको नहीं पता होगा। तो उसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और एक वीडियो भी मेरे चैनल में है amplifier कैसे बनाते हैं, यानी कि वो डुअल चौवालीस चालीस आईसी से बना होगा। आप नहीं देखा तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, देख लेना उसको। अगर वो नहीं समझा तो उसके ऊपर भी मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा। तो चलिए आज की हम ये वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी बात बता दूं कि आप मेरे इस वीडियो को देखकर अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल को ऑल में प्रेस कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही दमदार Electronics रेगुलेटेड वीडियो मिलते ही रहते हैं। तो आइए दोस्तों मैं आपको दिखा दूं इस amplifier को बनाने के लिए हमको क्या-क्या ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले तो हमको ज़रूरत पड़ती है एक चौवालीस चालीस आईसी का बोर्ड। ये पिछले वीडियो में भी मैं दिखाया था, फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये सिंगल चौवालीस चालीस आईसी का बोर्ड है। अगर ये आईसी का पिन आउट आप नहीं जानते, यानी कि किस पिन में कितना वोल्ट होता है या ये circuit कैसे काम करता है, उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा, वो देख लेना, आपको इससे इसके बारे में अच्छे से नॉलेज हो जाएगा।
तो और लिया है मैंने यहाँ पर आपको बताया था नाइन वोल्ट का transformer लिया है। इस छोटे से kabinet में इसको fit करने के लिए इतना छोटा सा इसको लिया है। अगर बड़ा वोल्ट बड़ा वोल्ट का transformer लिया होता तो इसमें नहीं होता, तो कैसे इसको फिटिंग करते, इसलिए इसको छोटा सा लिया है। कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये जो circuit है ये बारह वोल्ट से चलने वाला circuit है। अगर नाइन वोल्ट से चलेगा तो कोई भी परेशानी नहीं होगा। थोड़ा सा आपको बेस कम हो जाता है, यानी कि बेस कम हो सकता है, वो कोई भी फ़र्क नहीं होता। देखिए नाइन से ट्वेल्व कितना फ़र्क होता है, नाइन इलेवन ट्वेल्व दो दो वोल्ट की फ़र्क होता है। ये आपको ज़्यादा कुछ नहीं होगा, ये बना सकते हैं आप, आपकी मर्ज़ी है। तो और लिया है मैंने यहाँ पर एक पैनल लिया है, यूएसबी का पैनल। और ये जो kabinet तो है ही, ये kabinet भी लिया है, ये अच्छा सा खाचा सा, ये पचास से सौ रुपये में आपको मिल जाएगा मार्केट में। और लिया है मैंने आउटपुट देने के लिए ये सॉकेट लिया है। और पैनल को इनपुट देने के लिए यानी वोल्टेज इनपुट देने के लिए सेवन एट ज़ीरो फाइव का वोल्टेज रेगुलेटर लिया है। अगर ये वोल्टेज रेगुलेटर के बारे में आप गहर से जानना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है, आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख लेना ज़रूर अगर इसके बारे में आपको नॉलेज चाहिए तो। और ये पोटेंशियल मीटर लिया है, एक ही लिया है यहाँ पर, ये वॉल्यूम के लिए होगा जो इसको कंट्रोल करेगा, यानी कि कम ज़्यादा करने के लिए। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई, ये कहाँ से क्या कनेक्शन इसको करना होता है, उसके ऊपर भी एक वीडियो बनाया है, वो, वो आपको आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख लेना। तो उसके बारे में भी आपको बेसिक नॉलेज हो जाएगा। तो दोस्तों फाइनली सब कंप्लीट हुआ है और कुछ वायर लगेगा हमको, वो मैं नहीं दिखा रहा हूँ। तो इसको हम fit करके फिर से आते हैं आपके साथ। तो देखिए दोस्तों मैंने इसका पूरा फिटिंग कर लिया है। आप इसको एक एक करके मैं आपको कनेक्शन दिखाऊंगा कहाँ से क्या कनेक्शन करना होगा। सबसे पहले हमको ज़रूरत पड़ेगी एक एसी वायर की। आप चाहे तो इसको दुकान से भी ले सकते हैं या जो हमारा वायर होता है इलेक्ट्रिसिटी में काम आता है वो वायर भी आप ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये वायर लिया है, इसको सस्ते में मिल गया था। अब इसको हम इसमें transformer के इनपुट देने के लिए इसमें फिटिंग कर लेंगे। इसके पीछे की तरफ एक होल होता है, उससे इसको हमको घुसाना पड़ता है। घुसाने के बाद जैसे यहाँ पर बाहर निकल गया एक, ये यहाँ पर मैंने transformer का इनपुट का पॉइंट रखा है। आप जब भी किसी amplifier में transformer को fit करेंगे ये आपको ध्यान रखना होगा कि आप कहाँ से एसी पॉइंट ले रहे हैं। जहाँ से आप एसी पॉइंट लेंगे उसकी तरफ transformer का एसी का इनपुट होगा, इसको आप ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो आपका प्रॉब्लम होगा कनेक्शन करने में। तो देखिए इसको ले लिया, हम, हम यहाँ पर हम कनेक्शन कर लेंगे।
तो दोस्तों देखिए ये पूरा कनेक्शन कर लिया, यानी कि एसी वायर को हम इस पर इनपुट दे दिया है। अब इसका आउटपुट से हम काम करेंगे। तो चलिए अब दोस्तों इसका जो एसी का पॉइंट मैंने कनेक्शन कर लिया है। आप इसमें से जो एसी बाहर निकलता है वो प्योर एसी नहीं होता, इसके लिए हमको एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाकर उसको डीसी में कन्वर्ट करना पड़ता है। यहाँ पर एक कैपेसिटर भी लगा होता है, वो मैं एक एक करके आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर सबसे पहले हमको एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाना पड़ता है, बनाने के बाद इसको प्योर डीसी कन्वर्ट होता है। सब transformer में ऐसे ही होता है। तो यहाँ पर मैंने इसके मुताबिक एक ब्रिज रेक्टिफायर बना लिया है। देखिए यहाँ पर ये एन यानी कि one N four zero zero seven का डायोड लेकर, चार डायोड लेकर इसका कनेक्शन पूरा कर लिया है। इसमें मैं डायोड के बारे में कुछ नहीं बताऊंगा क्योंकि इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगा और ये ब्रिज रेक्टिफायर के ऊपर भी मैं वीडियो बनाया है। आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, देख लेना। उसको देखने के बाद ये वीडियो आपको समझ आ जाएगा। तो चलिए फटाफट इसको हम फिटिंग कर लेते हैं। आप एक बात आपको ध्यान रखना पड़ेगा, अगर आपका transformer का थ्री आउटपुट है यानी कि नाइन ज़ीरो नाइन या बारह ज़ीरो बारह चौबीस ज़ीरो चौबीस हो तो ये ब्रिज रेक्टिफायर होता है, आपको इन तीनों में किसी एक दोनों को लेना पड़ेगा क्योंकि ये हमारा कॉमन होता है और ये दोनों नाइन वोल्ट नाइन वोल्ट होता है, ये कॉमन होता है। इन दो किसी एक दोनों को हमको लेना पड़ता है। अगर डायरेक्ट आप यहाँ से यहाँ कनेक्शन करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा वोल्टेज हो सकता है। आपको मैं मीटर से माप के दिखा दूंगा। तो आपको एक किसी एक दोनों का आपको लेना पड़ेगा, उसके ऊपर ये ब्रिज रेक्टिफायर काम आएगा। अगर आप यहाँ से यहाँ डायरेक्ट कनेक्शन करना चाहते हैं उसके भी उपाय है। अगर आप यहाँ से यहाँ डायरेक्ट कनेक्शन करके amplifier चलाना चाहते हैं या कोई चार्जर बनाना चाहते हैं तो उसके भी उपाय है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। इसमें नहीं, वो अलग से एक वीडियो होगा उसमें बताऊंगा। तो चलिए अब इसका पूरा फिटिंग कर लेते हैं और आपको मीटर से मैं चेकअप कर देता हूँ। पहले आपको मीटर से मैं चेकअप कर देता हूँ। तो देखिए मैंने इसको इनपुट दे दिया यानी कि करंट दे दिया और ये मल्टीमीटर ले लिया है। इस मल्टीमीटर से हम डीसी में इसको चेकअप करेंगे। डीसी हज़ार वोल्ट में इसको सेट कर लिया है। अब ये जो रेड और ब्लैक प्रोब है ये माइनस है, ये प्लस है, इससे हम इसको टेस्ट करेंगे। तो देखिए कुछ नहीं दे रहा इसको हम, क्योंकि इसको एसी में कन्वर्ट करना होगा। अभी ये एसी है तो देखिए कुछ चौदह तेरह पंद्रह शो कर रहा है। ये हमारा कॉमन है इसलिए यहाँ पर कॉमन लिया है कि इस यहाँ पर भी टेन और यहाँ से डायरेक्ट कनेक्शन नहीं करने का हमको। यहाँ से यहाँ पर कितना वोल्टेज आ रहा है आपको दिखा तो ज़रा, देखिए चौबीस वोल्ट आ गया है। अब इसको ब्रिज रेक्टिफायर बना कर की भी ऐसी वोल्टेज आएगा इतना ज़्यादा। ये नाइन वोल्ट का है लेकिन ऐसा ज़्यादा वोल्टेज आ रहा है। अगर ये दोनों किसी एक दोनों का हम चूज़ करेंगे तो ऐसे वोल्टेज आ रहा है, देखिए ग्यारह बारह। तो आपको ऐसा ही करना पड़ेगा।
नहीं तो आपका सर्किट ख़राब हो जाएगा। तो, तो चलिए फटाफट हम ब्रिज रेक्टिफायर को transformer के साथ fit कर लेते हैं। ये ब्रिज रेक्टिफायर जो मैंने बनाया है इसके साथ थोड़ा सा वायर कनेक्शन करके रखा है। ये जो है ये पीला वाला है, ये हमारा माइनस है, और ये जो रेड वाला है ये हमारा प्लस है, यानी कि इस डायोड से जो डीसी आउटपुट होता है वो प्लस और माइनस की तरह होता है। और यहाँ पर इनपुट देने के लिए एक डायोड की कैथोड और एक डायोड की एनोड को एक साथ करके इनपुट देना होता है। उसके भी वीडियो है, आप देख लेना, उसको समझ जाओगे आप। तो इसी इसके हिसाब से हम इसको कनेक्शन कर लेते हैं। आप देखिए ये पोटेंशियल मीटर जो है इसका कनेक्शन हम कर लेते हैं पहले, क्योंकि इसको हम पीछे की तरफ इस यहाँ पर लगाएंगे। अगर आप ये पोटेंशियल मीटर नहीं लगाना चाहते इस वॉल्यूम को डिडक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये चौलीस चालीस के बहुत सारे आप इसको डिडक्ट कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा उसके, इसके वोल्टेज के ऊपर, यानी कि ये जो आउटपुट निकालेगा उसके ऊपर डिपेंड करता है, ये डिडक्ट होगा ही नहीं। किसी किसी ऐसी यानी किसी किसी सर्किट में ये डिडक्ट करने से, यानी कि ये जो हमारा यूएसबी पैनल लगा रहे हैं इसके वॉल्यूम से हम उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बेहतर फ़ायदा होगा मैं ये पोटेंशियोमीटर लगा लूँ, इसके हिसाब से मैं इसको कंट्रोल कर पाऊँगा। आपकी मर्ज़ी, अगर आप करना चाहें तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं। देखिए इसके इस जो kabinet है इसके पीछे थोड़ा दो होल दिया गया, ये बैटरी के लिए था, यहाँ पर मैंने ये लगा लिया है। तो अब इसका कनेक्शन भी मैं कर लूँगा धीरे धीरे। ये एक वायर लिया, ये ग्राउंड के लिए। इसका पूरा कनेक्शन हो गया। ये इस पोटेंशियोमीटर को मैं यहाँ पर अच्छे से पर जो बोल्ट है इसको हम अच्छे से यहाँ पर लगा लेंगे। अब देखिए इसका कनेक्शन शुरू करते हैं एक एक करके। आपको पता था ये जो रेड वाला है ये हमारा प्लस है और ये माइनस वाला है, यानी कि ये पीला वाला ये हमारा माइनस है। इसको हम कैसे फिर से कनेक्शन कर लेते हैं। देखिए प्लस और माइनस का कनेक्शन कर लिया है। ये बहुत पुराना बोर्ड है, इसके लिए यहाँ पर थोड़ी सी अलग कनेक्शन कर लिया है, यानी कि इसका जो डायग्राम ये बहुत अलग हो सकता है आपके लिए। न्यू न्यू जो मॉडल आ रहा है उसमें अलग से कनेक्शन होता है। तो फिर भी मैं एक बार बता दूं जी, इसका जो बारह वोल्ट का कनेक्शन है, यानी कि इनपुट आईसी में जो जाता है वो हमारा हमेशा ये ग्यारह नंबर पिन पे ही जाता है, और ग्राउंड चौदह नंबर पिन पे या आठवीं नंबर या तीसवीं सॉरी चौथी नंबर सॉरी ये नाइन नंबर होगा शायद। तो जो भी हो आप circuit में देखकर ग्राउंड को कनेक्शन कर सकते हैं, क्योंकि ग्राउंड ग्राउंड circuit में बहुत सी फैला हुआ है, यानी कि बहुत सी जगह में फैला हुआ है। आप कैसे भी इसका इनपुट दे सकते हैं। बेसिकली आपको ये पहचानना होगा कहाँ से इनपुट देना होता है। अगर न्यू circuit है तो उस, उसमें तो बता ही दिया होगा कहाँ से कनेक्शन होता है इनपुट का। अगर पुराना है तो उसको आपको ढूंढना पड़ेगा कहाँ से होता है। जो जानते हैं तो वो जानते हैं, वो बहुत आसानी से उसको ढूंढ लेगा कहाँ से कनेक्शन करना है इनपुट। आप ये जो पोटेंशियल मीटर का जो तीन वायर है इसको हम कनेक्शन कर लेते हैं ग्राउंड को ग्राउंड से। तो देखिए इसका कनेक्शन कर लिया है पोटेंशियल मीटर का कनेक्शन। आपको मैं फिर से समझा दूँ पोटेंशियल मीटर यानी कि पोटेंशियल मीटर का कनेक्शन कैसे किया है। यहाँ पर बाईं तरफ की जो है वो ग्राउंड का कनेक्शन किया है और बीच की तरफ जो है वो हमारा आउटपुट होता है, यानी कि इस circuit में इनपुट होता है, यहाँ से वहाँ पर कनेक्शन किया। और डाई तरफ की जो होता है वो इनपुट होता है, तो मैं ये पैनल से डायरेक्ट इनपुट ले लिया है। आप हमारा काम बनता है इसका आउटपुट और इनपुट, यानी कि ये इसको पावर देने के लिए जो ये वोल्टेज रेगुलेटर का इसको कनेक्शन आपको दिखाना पड़ेगा। तो ये दो वायर लिया है स्पीकर का आउटपुट का जो है उसका कनेक्शन कर लूँ। तो आपको एक बात बता दूँ, इस circuit का यानी कि ये चौलीस चालीस आईसी का जो स्पीकर का आउटपुट होता है वो हमेशा टेन और ट्वेल्व नंबर पिन से ही आउटपुट निकलता है। तो इसके हिसाब से आपको उसको कनेक्शन करना पड़ेगा। ये छोटा सा जैक है, ये circuit में इनपुट देने के, circuit सॉरी ये जो पैनल होता है इसमें इनपुट देने के लिए छोटा सा जैक इसमें लगा लिया। अब इसका इनपुट यहाँ से देंगे। चलिए तो फाइनली दोस्तों इसको पूरा कनेक्शन मैंने कर लिया, ये वायरिंग पूरा वायरिंग कर लिया है मैंने। आपको फिर से एक बार बता दूं, ये एसी का पॉइंट है, ये एसी इसमें आया, इसमें प्योर डीसी के लिए मैंने ब्रिज रेक्टिफायर बनाई, ब्रिज रेक्टिफायर का प्लस और माइनस को circuit में दिया। Circuit में से जो आउटपुट हो रहा है स्पीकर का उसको मैंने ये सॉकेट पे ले लिया है। आप ये सॉकेट ले सकते हैं या कोई वायर भी ले सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, आप क्या करना चाहेंगे। और ये पोटेंशियल मीटर का इनपुट का कनेक्शन है वो यहाँ से किया है। इस circuit में आपको जिस circuit में आप कनेक्शन करेंगे वहाँ पर ये सिंगल रहेगा, यानी कि यहाँ पर से कोई जॉइंट नहीं रहेगा, कोई ब्रिज नहीं बना होगा, कोई नहीं होगा। ये इनपुट देने के लिए इसको रखा गया है। इसका ग्राउंड का कनेक्शन यहाँ से किया है। यहाँ पर छोटा सा एक एलईडी लगा है, इस एलईडी का डायरेक्ट नाइन वोल्ट से कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पर एक वन के का रजिस्टर लगाया है इसको प्रोटेक्शन करने के लिए।
और जो वोल्टेज मीटर है, वोल्टेज मीटर सॉरी, और यहाँ पर जो वोल्टेज रेगुलेटर होता है वहाँ का कनेक्शन कैसे किया है आप शायद जानते होंगे, फिर भी बता देता हूँ। और एक वीडियो भी है, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं। यहाँ पर बारह वोल्ट यानी कि ये नाइन वोल्ट को इनपुट दिया है। इनपुट देने के बाद फाइव वोल्ट बाहर जो आए उसकी इस जैक के माध्यम से इसमें इनपुट दे दिया है। इसका जो आउटपुट है वो सीधा हमारा पोटेंशियल मीटर की डायमीटर की पिन में जाता है। तो पूरा डायग्राम मैं आपको समझा दिया है। तो दोस्तों मैंने ये एक स्पीकर लगाया है, इसमें आप ये टेस्ट करूँगा। इसको मैं ऑन कर चुका हूँ, एक सॉन्ग प्ले कर कर मैं आपको दिखाऊंगा ये कैसे बजता है। ज़्यादातर ये अच्छा बजेगा जब इसमें थोड़ा बेस बूस्टर लगा दिया जाएगा, यानी कि ये तो सिर्फ एक आईसी का circuit है, इस circuit में ज़्यादा बेस &treble नहीं होता, तो उसको अलग से लगाना पड़ता है। तो वो लगाने के बाद इसका परफॉर्मेंस थोड़ी अच्छा हो जाता है, एडवांस हो जाता है। तो इसमें थोड़ा सा जितना दिया गया है उसके हिसाब से इसमें इसका साउंड होगा।